नॉर्थ कोरिया के तानाशा किम जॉंग उन अक्सर मिसाइलों के टेस्ट और उनकी लॉंचिंग को लेकर सुर्खियों में रहते हैं दरसल नॉर्थ कोरिया लगातार अपनी सेन्ने ताकत को बढ़ाने में जुटा हुआ है वो अपने पडोसी देश डक्षन कोरिया को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है नॉर्थ कोरिया ने अपने प्रतिदंदी देश पर हावी होने के लिए एक बार फिर से बड़ा टेस्ट कर इलाके में संसनी मचा दी है इस बार नॉर्थ कोरिया ने पहली नुक्लियर काउंटर अटैक ड्रिल कर इलाके में तनाव को कहीं ज्यादा बढ़ा दिया है दावा है कि इस ड्रिल को नॉर्थ कोरिया के ताना शाह किम जॉंग उनके निर्देशन में किया गया नुज अजनसी केसी एने ने बताया कि प्योंग यांग ने जवाबी हमले की स्थिती से निपटने के लिए परमानू बलो का इस्तेमाल कर मिलिटरी एक्सरसाइस की है नॉर्थ कोरियाई नेता किम जॉंग उनने कई सुपर लार्ज मल्टिपल रॉकेट लॉंचरों से जापान के सागर में एक द्वीब की ओर मिसाइलों की बॉच्छार कर दी ये अभ्यास बीते सुमवार को आयूजित किया गया था माना जा रहा है कि ये अभ्यास अमेरिका और दक्षणी कोरियाई वायू सेना के बीच हुए वार एक्सरसाइस के जवाब में हुआ है इसमें डेमोक्रेटिक पीपुल्स रिपब्लिक ओफ कोरिया की ओर से एक नई सुपर लार्ज वार हेड क्रूज मिसाइल और एक नए प्रकार की एंटी एरक्राफ्ट मिसाइल का टेस्ट किया गया केसीने ने खुलासा किया कि ड्रिल का मकसद पहली बार देश के परमानू ट्रिगर कमांड और कंट्रोल सिस्टम का टेस्ट करना था साथ ही देश के परमानू बल की तुरंत पलटवार शमता को भी मजबूत करना था अभ्यास में शामिल सैन्य एकाईयों ने एक काल्पनिक हालात को मानते हुए अपनी प्रतिक्रियाओं का संचालन किया ये माना गया कि जब किसी हमले के जवाब में नौर्थ कोरिया का उच्चितम स्तर का परमानू संकट अलाम किया जाता है नकली परमानू हतियारों के साथ मिसाइलों की गोलाबारी ने करीब 352 किलो मीटर दूर द्वीप के लक्ष पर सटी खमला किया उतर कोरियाई नेता किम जोंग उनने अभ्यास के नतीजों पर बहुत संतुष्टी जताई है वहीं अमेरिका दक्षिन कोरिया और जपान ने शेत्री और अंतरराश्टे शान्ती और सुरक्षा के लिए खत्रा बताते हुए इस लौंचिंग की निंदा की है अमेरिकी विदेशी विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि जब अमेरिकी विदेश मंत्री एंटेनी ब्लिंकन इस सप्ता बीजिंग की यात्रा करेंगे तो ये मुद्दा एजिंडे में होगा दक्षिन कोरिया के जॉइंट चीफ अफ स्टाफ का कहना है कि उत्तर कोरिया ने कम दूरी वाली बेलेस्टिक मिसाइले लौंच की है मिसाइलों को राजधानी प्योंग्यांग से लौंच किया गया बताया जा रहा है कि बैलेस्टिक मिसाइलें करीब 300 किलोमीटर तक उडान भरने के बाद पानी में गिर गई दावा किया जा रहा है कि अमेरिका और दक्षिन कोरिया के आकरामक सैनने अभ्यासों को काउंटर करने के लिए नौर्थ कोरिया ने ये न्यूक्लियर ट्रिगर किया है इस बीच प्योंग्यांग ने अभ्यास को अपने दुश्मनों के लिए सपस्ट चेताव निसंखेत करार दिया है साथ ही उन पर सैनने टकराव रॉकेट ऑपरेशन चलाने का आरोप लगाया है केसी एने ने दावा किया कि 26 अपरेल तक चलने वाले अमेरिकी और दक्षिन पूरियाई वायू सेना अभ्यास ने प्रते दिन औस तन सो उड़ाने भरी है जबकि इसके बेहत उत्ते जग और आकरामत सुभाव को जिपानी की कोशिश भी नहीं की गई है प्रपैब के लिएर वाले वाले अमेर लाले अमेर जग झाओने प्रेवाने और रार वाले थावाने वाले प्रते है जबकि तूँआ हो प्रते है जबकि जए दोग्या सुआएबगाए झाले यहता है